नमस्कार साथियों, मैं भावना आपका स्वागत करती हूँ legal HOMES के यूट्यूब चैनल पर। साथियों, ये UPPCSJ या मैं कहूँ UPPCS civil जज से रिलेटेड, उसके Syllabus से रिलेटेड ये वीडियो है। बहुत से साथियों की रिक्वेस्ट पर ये मैं वीडियो बना रही हूँ, क्योंकि बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो एलएलबी कर रहे हैं या एलएलबी कर चुके हैं, जो तैयारी कर रहे हैं UPPCSJ की या अदर स्टेट judiciary exams की, तो उन्हें ये समझ में नहीं आता है कि उन्हें कहाँ से शुरू करना है या कौन से ऐसे सब्जेक्ट हैं जो हमें पढ़ने हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको इस वीडियो में अभी फ़िलहाल UPPCSJ से रिलेटेड सब्जेक्ट या Syllabus को डिस्कस करूंगी और क्या-क्या इसमें पूछे जाते हैं, कुछ उनको उन, उन टॉपिक्स को भी हाईलाइट करूंगी। तो फ्रेंड्स, आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है अब तक, और अपने उन दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए जो UPPCSJ की तैयारी कर रहे हैं या अन्य judiciary exams की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि मेरा, मेरे चैनल पर अक्सर ही वीडियोस, सभी स्टेट्स के वीडियोस के डालती रहती हूँ, अपलोड करती रहती हूँ। Syllabus भी अपलोड किए हुए हैं। मैंने राजस्थान judiciary का Syllabus अपलोड किया हुआ है, यूपीएपीओ का किया हुआ है और जेएलओ का भी Syllabus अपलोड किया हुआ है। और बहुत बहुत डिटेल में मैंने उन्हें समझाया हुआ है कि किस तरीके से सवाल पूछे जाते हैं और किस तरीके से आपको तैयारी करनी है। तो आप अपने फ्रेंड्स को जोड़ लीजिए इसमें भी, और आपका भी फ़ायदा रहेगा, आपके फ्रेंड्स का भी फ़ायदा रहेगा। इसमें कोई पैसा लगता नहीं है, आपको सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को क्लिक करना है, जिससे कि आने वाला अपडेट्स आपको तैयार हो जाए। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं प्रीलिम्स की। प्रीलिम्स में सब्जेक्ट, सब्जेक्टिव क्वेश्चंस की बात करूं तो मैं लॉ से रिलेटेड सेकंड पेपर होता है, फर्स्ट पेपर जीएस से रिलेटेड होता है। जीएस यानी जनरल स्टडीज़। जनरल स्टडीज़ से रिलेटेड जो क्वेश्चंस आते हैं वो आपको स्क्रीन पे दिए दिखे दिख ही रहे होंगे। आ, ये मैं जूम कर देती हूँ। हाँ, तो ये जनरल नॉलेज से रिलेटेड कुछ टॉपिक्स हैं जिनको मैं आपको बता देती हूँ किस तरीके से आपने तैयार करना है और किस तरीके से ये क्वेश्चंस पुटअप करते हैं। बहुत बड़ा Syllabus है इसका, इसलिए धैर्य रखिएगा, क्योंकि कई चीज़ें बहुत लोग ये सोचते हैं कि जल्दी जल्दी में बता दी जाए, तो जल्दी जल्दी में नहीं बताई जाएंगी। ये बहुत डिटेल वीडियो रहेगा, हो सकता है 10 से 12 मिनट का आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, क्योंकि आ, कोई भी चीज़ है पेशेंस ही रखना पड़ता है किसी भी चीज़ में। एग्ज़ाम्स की भी तैयारी कर रहे हैं तो आप एक साथ कोई भी चीज़ लेके ना बैठें, आप टॉपिक वाइज या वन वन कोई भी एक्ट या कोई भी बुक लेके बैठते हैं तो आपको 10 से 15 दिन उनको उसको देने होते हैं। इसी तरीके से मैं आपसे सिर्फ 12 या 15 मिनट मांग रही हूँ, तो आपको मैं बता देती हूँ जनरल नॉलेज से रिलेटेड क्या रहेगा। फर्स्ट सब्जेक्ट इसका फर्स्ट टॉपिक है invention in the world. Invention ये रिलेटेड टॉपिक है साइंस से। साइंस या नासा हुआ या ये सब चीज़ें जो अभी इंडिया या फॉरेन जो भी अदर कंट्रीज़ हैं, जो हमारे नेबर्स, नेबर्स कंट्री हैं, जो भी इन्वेंशंस किए जा रहे हैं साइंस के फील्ड में, उससे उस इस टॉपिक से रिलेटेड बता रहा है ये बात कि invention in the world science से रिलेटेड है, ये साइंस का टॉपिक है। तो आपको उस पर ध्यान रखना है कि अभी तक इंडिया और इंडिया के बाहर जितने भी इन्वेंशन हुए हैं साइंस के फील्ड में, उनको आपने करंट में, ऐसा नहीं कि आपने दस दस से बीस साल के पढ़ने हैं, आपने सिर्फ आठ से नौ महीने के इन्वेंशंस को याद रखना है। अधिक से अधिक अगर आपके पास टाइम है तो बारह महीने के आप इन सबको आप देख सकते हैं। अब बात करती हूँ स्पोर्ट्स की। स्पोर्ट्स में भी इंडिया और वर्ल्ड लेवल पे आपने तैयार करना है जो भी इम्पोर्टेंट स्पोर्ट्स गेम रहते हैं, क्रिकेट हुआ, आपका फुटबॉल हुआ, या आपका हॉकी हुआ, या आ, महिला क्रिकेट का रहा, ये सब चीज़ें आपने ध्यान में रखनी है। स्पोर्ट्स से रिलेटेड एथलीट्स हुए, ये सब चीज़ें आपके क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, नाम पूछ लिए जाते हैं कि फ़लाँ व्यक्ति फ़लाँ किस किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, या फ़लाँ व्यक्ति की उसने इतनी सेंचुरी लगाई, ये किससे रिलेटेड है, या कई कई ऐसे सवाल जो सवाल पूछ लिए जाते हैं जो हिस्ट्री से भी रिलेटेड हो सकते हैं, लेकिन करंट में कुछ ना कुछ उनका योगदान रहा होता है, वो रिलेटेड पूछ लिए जाते हैं। बेसिक कंप्यूटर की बात करूँ तो बेसिक कंप्यूटर जो हमने सीखा हुआ होता है, जो बचपन में ही हम शायद I think आप लोगों ने सबने टेल टेंथ ट्वेल्थ में कंप्यूटर सीखा ही होगा, या नाइन्थ एट्थ में रहा होगा आपके पास कंप्यूटर, तो उससे रिलेटेड सवाल पूछ लिए जाते हैं। कोई ऐसा बड़ा टॉपिक नहीं है ये, दो से तीन क्वेश्चन बेसिक कंप्यूटर से रिलेटेड रहते हैं। और Indian history, Indian history, Indian economy और इंडियन पार्लियामेंट, ये आपने इंडिया की पढ़नी है। और ये ऊपर के जो तीन टॉपिक हैं, invention in the world, sport and basic computer, ये तो बेसिक का है, छोटी छोटा सा ही बुक है, आप, आप इसको एक या दो दिन में भी ख़त्म कर सकते हैं। तो जो ऊपर के दो टॉपिक बताए वो मैंने वर्ल्ड लेवल पे तैयार करने हैं आपने। और इंडियन हिस्ट्री को इंडियन हिस्ट्री के तरीके से, और इंडियन इकोनॉमी और इंडियन पार्लियामेंट और इंडियन पॉलिटिक्स, इनको सबको आपने टेन प्लस टू की एन सी आर टी की बुक से भी पढ़ेंगे, आपके पास अधिक टाइम है तो, या आप लूसेंट की बुक रहती है जो हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेल होती है, आप उससे भी तैयारी कर सकते हैं। और यदि आपको स्पेसिफिक अगर इससे रिलेटेड कोई वीडियो चाहिए या इंडियन हिस्ट्री से या इकोनॉमी इनसे रिलेटेड, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में करके बताएँ कि हमें इससे रिलेटेड टॉपिक चाहिए मैम, तो मैं उसके लिए आपको प्रोवाइड करा दूँगी। दूसरा famous day and dates, famous day and dates याद रखने की चीज़ है जो करंट में चल रहे हैं। करंट में यानी कि अब अब आप मई से शुरू करते हैं या मार्च से शुरू करते हैं, या तैयारी आपने अभी अप्रैल में शुरू कर दी है, तो उनसे रिलेटेड कुछ नई नई चीज़ें और कुछ पुरानी चीज़ें आपने देखती रहने हैं। Famous books and authors, famous books and authors में फेमस बुक्स एंड ऑथर्स आते हैं जो आपको बड़े बड़े ऑथर्स की बुक है, या खिलाड़ियों ने जो किताबें लिखी हुई हैं, या एक्टर्स हैं उन्होंने अपनी किताबें लिखी हुई हैं, या कोई मोटिवेट कोई मोटिवेटर पर्सन है जिसने बुक्स लिखी हुई हैं, तो उनसे रिलेटेड आपने ये याद रखने हैं। अब बात करते हैं साइंस की, तो साइंस में botany, chemistry, geography, physics, zoology ये रिलेटेड है। और ये भी आपको मैं सजेस्ट करूँगी टेन टेन प्लस टू की या आप नाइन्थ से ले लीजिए, जो एन सी ई आर टी की बुक आती है, हिंदी हिंदी और इंग्लिश दोनों में आती हैं ये बुक, तो आप इसको भी तैयारी के बाद उसको ले सकते हैं कि तैयारी इनमें से भी कर सकते हैं। जो स्टूडेंट्स एन सी ई आर टी नहीं पढ़ सकते हैं वो लूसेंट की बुक भी ले सकते हैं। और भी कई ऐसे बुक्स बुक सेलर हैं, अरिहंत की ले सकते हैं आप। और भी कई बुक सेलर्स हैं, बुक्स जो पब्लिश होती हैं, इजी लैंग्वेज रहती है। मैं आपको उनकी डिटेल्स भी भेज दूँगी जिससे आपको परेशानी नहीं होगी। और टेन वैसे बेस्ट माध्यम माध्यम होता है एन सी ई आर टी पढ़ने का। एन सी ई आर टी से आपको बहुत अच्छी नॉलेज हो जाती है, इंटरव्यू में भी आपसे कुछ सवाल इस चीज़ से पूछ लिए जाते हैं तो आप कहीं भी फंसते नहीं हैं। अब बात करते हैं इन्वायरमेंट की और इंडियन कल्चर की। इन्वायरमेंट एक तरीके से लॉ में भी पढ़ेंगे हम, इन्वायरमेंट आप इसको जनरल वे में भी पढ़ सकते हैं। हमारे आसपास होने वाली घटनाएँ या विश्व में या भारत में जो भी इसके नियम या कानून बने हुए हैं या इससे रिलेटेड कोई केसेस है, ऐसा नहीं है कि जनरल नॉलेज का पेपर है तो इसमें केसेस नहीं आएंगे या लॉ से रिलेटेड कुछ नहीं आएगा, आएगा क्यों नहीं आएगा। पॉलिटी पॉलिटी की बात करूँ या कॉन्स्टिट्यूशन की बात करूँ तो राज्य व्यवस्था में कॉन्स्टिट्यूशन आपके फर्स्ट पेपर में भी मिल जाएगा और सेकंड पेपर में भी मिल जाएगा। और कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं। आपके 2018 का आप पेपर उठा के देखेंगे, फर्स्ट पेपर में कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड बहुत सारे सवाल पूछे गए हैं। तो आपको फर्स्ट पेपर तैयार करते हुए ये चीज़ें ध्यान रखनी है कि हमने लॉ को भी इसमें देखना है। चलिए अब बात करते हैं लॉ की। लॉ में क्या-क्या सवाल, पीटी की बात कर रही हूँ, प्रीलिम्स की प्रीलिम्स की एग्ज़ाम की बात कर रही हूँ मैं, जिसमें लॉ से रिलेटेड क्या सवाल पूछ लिए जाते हैं। Current international affairs, current international affairs से रिलेटेड, करंट इंटरनेशनल अफेयर्स की बात करूँ तो इंटरनेशनल लॉ हम हमने एलएलबी में भी पढ़ा हुआ होता है और जिन जिन विद्यार्थियों ने एलएलएम भी किया हुआ है वो इंटरनेशनल लॉ में भी एलएलएम होता है। तो आप उस लेवल की बुक ले लीजिए या कोई भी ऐसी बुक जिसमें इंटरनेशनल लॉ से रिलेटेड कई चीज़ें करंट में भी चल रही होती हैं और कई चीज़ें लॉ भी हम जानने को हमें होना चाहिए। लॉ इससे रिलेटेड लॉ है, इसकी एक बुक आती है, आ, उसका राइटर का नाम मैं भूल रही हूँ, लेकिन मैं आपको कमेंट बॉक्स में बता दूँगी कि कौन सा राइटर है। इंटरनेशनल लॉ की बहुत अच्छी बुक है, आप उसे एक बार पढ़ लेंगे, उसमें हर चीज़ डिटेल में दे रखी है, वो पढ़ लीजिए। सेकंड बात करूँ जुरिस्प्रूडेंस की, जुरिस्प्रूडेंस भी बहुत अच्छा सब्जेक्ट है। बहुत से जो जुरिस्ट रहे हैं उनसे रिलेटेड जुरिस्प्रूडेंस में डेफिनेशंस डायरेक्ट दी जाती हैं कि ये डेफिनेशन किस किस जुरिस्ट ने लिखी है या फ़लाँ व्यक्ति ने लिखी है, या बहुत अच्छी फेमस जो डेफिनेशंस होती हैं वही पूछी जाती हैं। तो जुरिस्प्रूडेंस की बात हो गई कि जुरिस्प्रूडेंस में किस तरीके से सवाल पूछ लिए जाते हैं। अब बात करते हैं आईपीसी, इंडियन पिनल कोड की। जैसा कि आप सभी को पता है, एक नॉन सब्जेक्ट है, हम अधिकतर बहुत से स्टूडेंट्स जानते होते हैं कि इंडियन पिनल कोड में किस तरीके से सवाल पूछ लिए जाते हैं।
तो देखिए मैं बताऊँ, आप इसमें आप अधिकतर तो आप ये देख सकते हैं इंटर आईपीसी में बॉडी से रिलेटेड ऑफेंस हैं या आपकी प्रॉपर्टी से रिलेटेड ऑफेंस हैं, ऐसे ऑफेंस और या जिनके लैंडमार्क जजमेंट आए हुए हैं उनको आप ज़्यादा फोकस रहिए, क्योंकि UPPCSJ में करंट और प्रीवियस ईयर के पेपर्स में ये देखा गया है कि आप करंट से रिलेटेड जो भी केस केसेस होते हैं, जैसे मैं बात करूँ अभी 376 के ऊपर एक बहुत अच्छा जजमेंट है, निर्भया केस वाला है, तो वो आप बहुत अच्छे से डिटेल्स में डिटेल में देख लीजिए। या मैं उसकी बात करूँ हीनियस टू हीनियस क्राइम में जो केस था, केस था उससे उससे रिलेटेड बहुत सारे सवाल पूछ लिए जाते हैं, घुमा फिरा के शायद क्वेश्चन आते रहते हैं। एमपी का यूपी में आ गया, यूपी का आरजेएस में आ गया, इस रिलेटेड इससे रिलेटेड मैंने कई ऐसे क्वेश्चंस देखे हैं जो घूम फिर के एक ना कहीं ना कहीं किसी ना किसी एग्ज़ाम में पूछ लिए जाते हैं। अब अगली सब्जेक्ट है लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, क्योंकि आपने प्रीलिम्स को क्लियर करना है तो इसलिए आपको डीप में नहीं जाना है। कई चीज़ें, कई लोग क्या होते हैं कि डीप में चले जाते हैं और प्रीलिम्स की तैयारी, मेंस की तैयारी साथ साथ करते रहते हैं प्रीलिम्स के साथ में। तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगी जिन्होंने अच्छे से लॉ को पढ़ लिया है या अच्छे से किसी एक्ट को पढ़ लिया है, वही आप डीप डीप में जाएँ या कोई बुक उठा के पढ़ें। और जिन्होंने प्रीलिम्स के पर्पज़ से ही पढ़ना है वो प्लीज़ प्लीज़ रिक्वेस्ट है उनसे, वो सिर्फ बेयर एक्ट उठा लें, किसी का भी बेयर एक्ट उठा लें। अब तो कई सारी पब्लिकेशंस आने लगी हैं, वैसे बेस्ट टू बेस्ट रहता है सेंट्रल ऑफ पब्लिकेशन का। और अगर आप इजी लैंग्वेज में देखना चाहते हैं तो कानून प्रकाशन का हिंदी और इंग्लिश दोनों में होता है, आप वो देख लीजिए, वो इजी लैंग्वेज में भी होता है और बहुत अच्छे से समझाया हुआ है, उसमें शॉर्ट में दे रखी हैं कई चीज़ें जिससे आपको समझ में आ जाएगा। लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट की बात करूँ, लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट भी जनरल सब्जेक्ट है, इसमें भी आपसे रिलेट रिलेटेड ऐसी तरीके से सवाल पूछ लिए जाते हैं। आपने प्रीवियस और जितने भी करंट में हुए केसेस हैं वो याद रखने हैं, साथ ही साथ डेफिनेशन इसमें बहुत पूछी जाती हैं। कोई डेफिनेशन दे दी, ये कौन, मतलब ये किसकी डेफिनेशन है, डेफिनेशन को हमेशा याद रखना है हर सब्जेक्ट में, ऐसा नहीं क्या लॉ कॉन्ट्रैक्ट में ही, सब में आपको डेफिनेशन को याद रखना है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की बात करूँ तो मैं आपके चार चैप्टर जो शुरू में दिए हुए हैं, जो चार पांच पार्ट हैं फंडामेंटल ड्यूटीज़, फंडामेंटल ड्यूटीज़ तक के, तो वो मैं आपको कहूँगी कि वो याद रख लीजिए अच्छे से। और एक क्वेश्चन हमेशा पूछते हैं कि प्रस्तावना में कितनी बार अमेंडमेंट हो चुका है। कई दफ़ा मैंने ये देखा हुआ है, क्वेश्चन पूछा है, रिपीट होता है ये क्वेश्चन। आप इसको तैयार कर लें, इससे रिलेटेड कितने केस हैं, इस केस में क्या कहा गया था, इस केस में बहुत घुमाता है सवाल जो है। आपने याद रखना होता है केशवानंद भारती वाला, लेकिन वो पूछ लेता है इनरी वेरुवाल वाला। तो आपने कई चीज़ें उसमें देखनी है कि फला केस में क्या जजमेंट था और फला केस में क्या जजमेंट आया था। दूसरा याद रखना है आपने जो जस्टिस रहे थे इस केस में, जस्टिस ने कौन, कौन से जस्टिस थे, कितनी उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बैठी थी या ये सब चीज़ें हैं। तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ये याद रखना है और दूसरा आपने प्रेसिडेंट याद रखना है, प्राइम मिनिस्टर याद रखने, वाइस प्रेसिडेंट, पार्लियामेंट, तो और इमरजेंसी से रिलेटेड अब आर्टिकल 370 बहुत आया है उसमें करंट में, तो आपने 370 से रिलेटेड आ सकता है सवाल अगला, अगर भी कभी भी कोई यूपीएससी अगर जो है वैकेंसी निकालता है तो हंड्रेड एंड वन परसेंट है, लिख के ले लीजिए मेरे से कि 370 से रिलेटेड कोई ना कोई सवाल आपसे पूछ लीजिए, पूछ ही लिया जाएगा। आपने याद रखना है 370 आपने अच्छे से देख लेना है, उसको तैयार कर लेना है। बात करते हैं टीपीए की। टीपीए ट्रांसफ़र प्रॉपर्टी एक्ट है, छोटा एक्ट है बहुत, लेकिन टेक्निकल वाला एक्ट है, आप इसे अच्छे से देख लीजिए, बहुत अच्छी डेफिनेशंस रहती हैं इसके अंदर। इसमें गिफ्ट दे रखा है, इसमें कई चीज़ें ऐसी दे रखी होती हैं जो आपने व्यवहारिक तरीके से भी आपको याद होनी चाहिए, पता होनी चाहिए, तो वो देख लीजिएगा। Criminal procedure code C R P C, C R P C भी बहुत अच्छा आपने याद रखना है। यदि मैं सीआरपीसी की बात कर रही थी, सीआरपीसी की बात करूँ तो सीआरपीसी बहुत अच्छा बड़ा एक्ट है। सीआरपीसी से मेंस में बहुत क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। सीआरपीसी बहुत अच्छे से तैयार करना है अपने। CPC, CrPC, Indian evidence, jurisprudence, contract, T R P, T P, sorry, T P, TPA act, transfer property act और इंटरनेशनल जो लॉ है, इंटरनेशनल और ऑर्गेनाइजेशंस अलग हैं, इंटरनेशनल लॉ अलग है, ये दोनों अलग अलग में पढ़ने हैं। इंटर, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस की बात करूँ तो मैं डब्ल्यू एच ए हुआ या ये ऐसे इस तरीके के जो संगठन हैं जो भारत जिनका जिनमें पार्ट है या भारत के जो पार्ट हैं, उस तरीके से आपके सवाल पूछ लिए जाएंगे। सीपीसी भी वही सेम है, आपने सीपीसी पढ़ा होता है, ऑर्डर है, इसमें एक्ट है, दो भाग में बटा हुआ है और पहले सेक्शंस में आते हैं, दूसरा हमारा ऑर्डर की बात करता है, रूल और ऑर्डर की बात करता है। तो सीआरपीसी इस तरीके से देखनी है। चलिए अब देख लेते हैं UPPCSJ के मेंस के Syllabus के बारे में। मेंस का Syllabus कैसे होता है? मेंस में लैंग्वेज सेकंड पार्ट है। सेकंड पार्ट की बात कर, जी के हमें कंपलसरी रहता है, फर्स्ट में प्री में भी रहेगा, मेंस में भी रहेगा। और आपने जनरल नॉलेज से जो मैंने ऊपर बताए हैं विषय वही पढ़ने रहेंगे, उससे रिलेटेड ही आपसे मेंस में पूछ लिया जाएगा। थोड़ा डिटेल्स में चला जाएगा तो वो डिटेल्स में पढ़ना है। अब लैंग्वेज की बात करूँ तो लैंग्वेज में ऐसे राइटिंग, इंग्लिश में writing, English passage writing, translation of passage from Hindi to English, इस तरीके से लैंग्वेज में पूछ लिया जाएगा। और translation of passage from English to Hindi, इस तरीके से आपसे सवाल पूछ लिया जाएगा। तो ये लैंग्वेज का पेपर रहता है। लैंग्वेज का पेपर ऐसा कोई टफ नहीं आता, कोई भी स्टूडेंट जो जनरल इंग्लिश की नॉलेज रखता है या हिंदी की नॉलेज रखता है वो बच्चा इसको क्लियर कर सकता है। अब बात करते हैं लॉ के फर्स्ट पेपर की। लॉ में फर्स्ट पेपर होता है सब्सटेंटिव लॉ। सब्सटेंटिव लॉ में क्या क्या इंक्लूड होता है? Mohammedan law, constitutional, constitutional law, Law of offences assessment and torts, यानी टॉर्ट्स की बात कर रहा है। दूसरा टीपीए ट्रांसफ़र प्रॉपर्टी की बात कर रहा है, लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट की बात कर रहा है, लॉ ऑफ पार्टनरशिप की बात कर रहा है, हिंदू लॉ की बात कर रहा है और इक्विटी की बात कर रहा है और ये trust and specific relief act की बात कर रहा है। तो ये सारे सब्सटेंटिव लॉ रहते हैं, इसमें से मेंस में पूछ लिए जाते हैं। मेंस में बहुत अच्छे से सवाल पूछ लिए जाते हैं, ज़्यादातर कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड होते हैं, मोमडन लॉ से रिलेटेड होते हैं और बहुत अच्छा पेपर बन के आता है। इसमें ऑब्जेक्टिव भी रहते हैं और आपको ऑप्शन भी रहता है कि एक दो क्वेश्चन दे रखे हैं और करके भी पूछ लिया जाता है। ये पेपर टू पेपर डिपेंड करता है कि किस ईयर किस तरीके का पेपर बन रहा है। दूसरा पेपर होता है प्रोसीजर एंड एविडेंस का। एविडेंस प्रोसीजर सब्सटेंटिव लॉ पढ़ा हमने, दूसरा प्रोसीजर लॉ। प्रोसीजर लॉ में क्या क्या कवर होता है? The law of evidence, the criminal procedure code, the code of civil procedure, principle of pleading, sorry, practical methods, practical methods, framing of charge, evidence and witnesses, the writing of judgment, the conduct, conduct of cases, conduct of cases. ये प्रोसीजर लॉ से रिलेटेड होता है। इसमें आपके जितने भी प्रोसीजर लॉ हैं वो आ जाते हैं। एविडेंस आ गया, सीआरपीसी, सीपीसी आ गया, प्लीडिंग्स आ गए और ये फ्रेमिंग ऑफ चार्ज आ गया, एविडेंस ऑफ विटनेसेस आ गया, जजमेंट्स आ गए और कंडक्ट ऑफ केसेस आ गए। जो जितने भी केसेस रहते हैं आपको फ्रेमिंग तरीके से, एक तरीके से आपको फ्रेम करने रहते हैं, वो आ जाते हैं। अब पेपर थर्ड की बात करते हैं। पेपर थर्ड बात करेगा लॉ थर्ड पेपर की। इसमें आते हैं penals, revenue and local laws. जितने भी यूपी से रिलेटेड या जितने भी एक्ट रहेंगे जो आपके Syllabus में दे रखे होंगे यूपी से रिलेटेड आएंगे। आईपीसी कॉमन रहेगा, उत्तर प्रदेश जमींदारी एबोलिशन एक्ट ये रहेगा, यूपी से रिलेटेड है, लोकल लॉज में आ जाएगा। लैंड रिफॉर्म्स एक्ट 1951 का उत्तर प्रदेश का आएगा, किसी और स्टेट का नहीं है, उत्तर प्रदेश का आएगा। दो एक्ट उत्तर प्रदेश से हो गए। Urban buildings regulation of letting rent and eviction act 1972 आ जाएगा। उत्तर प्रदेश म्यूनिसिपलिटीज एक्ट आएगा। यूपी पंचायत राज एक्ट आएगा। UP consolidation of holding act आएगा 1953 का। Uttar Pradesh urban planning and development act 1973 से रिलेटेड आएगा। तो ये penal और रेवेन्यू एंड लोकल लॉ से रिलेटेड आ गया। आपके same as it is question बनते हैं, आपको पता है। मेन के एग्ज़ाम पे पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं तो इसमें आपने एलएलएम में जिस तरीके, एलएलबी में जिस तरीके से एग्ज़ाम्स दिए होते हैं उसी तरीके से हमने केस लॉ के साथ में ये तैयार करना पड़ता है। तो ये आपके चार तीन पेपर होते हैं, तीन पेपर में मतलब चार पेपर, पांच पेपर होते हैं, तीन लॉ से रिलेटेड होते हैं, एक जीएस से रिलेटेड होता है और एक लैंग्वेज से रिलेटेड होता है। तो आप इसमें कंफ्यूज ना होइएगा कि क्या किस तरीके से मैम ने तीन ही बताए हैं।
फर्स्ट सेकंड थर्ड में मैंने आपको लॉ से रिलेटेड बताया और जो सेकंड पेपर है लैंग्वेज का रहता है, फर्स्ट पेपर जीएस का रहता है, जो मैंने फर्स्ट में ही डिस्कस कर लिया था जनरल नॉलेज से रिलेटेड जो पार्ट रहा था। तो फ्रेंड्स, मैं आशा करती हूँ आपको, आप सभी को कन्फ्यूज़न दूर हो गया होगा। और अगर आप मुझसे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ना चाहते हैं तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में अपना टेलीग्राम का ग्रुप का चैनल का लिंक प्रोवाइड कर कर दूँगी। और आप यदि मुझे से मुझसे फेसबुक पर जुड़ना चाहते हैं तो वो भी लिंक मैं प्रोवाइड कर दूँगी। और फ्रेंड्स, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट करें, शेयर करें, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा। और और भी वीडियोस मैं अपलोड कर कर दूँगी। आपको कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा कि आपको किससे रिलेटेड वीडियोस या किससे रिलेटेड आपको Syllabus से कौन से स्टेट्स के Syllabus आपको चाहिए रहेंगे। So friends, bye, have a good day.